हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। जैसा कि हम सभी को पता है कि 16 दिसंबर यानी कि कल से हम लोगों की CTET की ऑनलाइन परीक्षा जो है ये शुरू हुई थी, जिसका पहला शिफ्ट जो है जो पेपर वन का लिया गया था इसको यहाँ पे सक्सेसफुली कंडक्ट किया गया था। जबकि हम लोगों ने देखा था कि जो दूसरा शिफ्ट था यानी कि पेपर टू का, उसको कुछ टेक्निकल कारणों की वजह से यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया गया है। तो देखिए आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ पहले शिफ्ट यानी कि पेपर वन में पूछे गए पर्यावरण अध्ययन यानी कि ईवीएस की ऑनलाइन परीक्षा में जो हमसे सटीक क्वेश्चन पूछे गए, मैं एक एक क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगी। अगर आप लोगों को लगता है कि मेरे से कोई क्वेश्चन छूट गया और आप लोगों ने ये परीक्षा दी है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों के क्वेश्चंस को यहाँ पे पिन कर दूंगी। तो चलिए वीडियो शुरू करें और पर्यावरण अध्ययन के जो सेक्शन में हमसे ये प्रश्न पूछे गए थे इनको जरा डिस्कस करें और इस वीडियो को उन सभी कैंडिडेट तक आप लोग पहुंचाइएगा जिनकी आगामी परीक्षा है जो कि पेपर वन में बैठने वाले हैं, ताकि आप लोगों को एक आइडिया लग जाए कि आप लोगों को इन टॉपिक को किस तरीके से तैयार करना है। तो चलिए अब सीधा हम क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पहले ये जो दो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिखे गए हैं ये दोनों क्वेश्चन हमारी प्रीवियस ईयर परीक्षा में भी पूछे गए हैं, वो भी ईवीएस के सेक्शन में CTET परीक्षा के अंदर। अब देखिए ये जो दोनों क्वेश्चन हैं ये क्या है, जरा एक बार फटाफट इन दोनों क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो देखिए पहले क्वेश्चन में हमसे पूछ रखा है जो ये ब्रेल लिपि होती है, ये ब्रेल लिपि में कितने बिंदु देखे जाते हैं। अब देखिए ये जो क्वेश्चन आपका उठाया गया है ये क्लास थर्ड की ईवीएस की बुक में से उठाया गया है और ये जो ब्रेल लिपि होती है इसकी मदद से जो व्यक्ति नेत्रहीन होते हैं, जिनको दिखता नहीं है, उनके लिए एक तरीके की ये पुस्तक बनाई गई है जिसमें ये जो शब्द होते हैं ये उभरे होते हैं और उनको छू के, उनको टच करके यहाँ पे इस तरीके से रीडिंग और राइटिंग का काम किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि ब्रेल लिपि में कितने बिंदु होते हैं, तो इस तरीके से आपके छह अलग अलग डॉट होते हैं। तो इसका आंसर था यहाँ पे सिक्स डॉट्स होते हैं और यहाँ पर इन डॉट्स को ये जैसे कि मैंने कहा ये उभरे होते हैं, इनको छू के यहाँ पे फील करके यहाँ पे इसे पढ़ा जाता है। और ये डिस्कवर किसके द्वारा किया गया था, ये लुइस ब्रेल द्वारा डिस्कवर किया गया था। इसके अलावा अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे हमसे एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि कुड़ुक कुड़ुक भाषा जो है, ये जो लैंग्वेज है ये कौन सी जगह बोली जाती है, ये झारखंड में बोली जाती है। अब ये देखिए ये जो दोनों क्वेश्चन है ये रिपीटेड क्वेश्चन है और साथ ही साथ ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है। अगर आपने जो ईवीएस की किताब है क्लास थर्ड की, क्लास फोर्थ की और क्लास फिफ्थ की अगर आपने पढ़ा है तो ये दोनों क्वेश्चन करने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। इसके अलावा एक और क्वेश्चन है। अब देखिए इस क्वेश्चन में ये जो तीसरा क्वेश्चन है इसमें मुझे खुद थोड़ा सा डाउट है कि यहाँ पे नॉट है या नहीं है, क्योंकि कुछ कैंडिडेट यहाँ पे बता रहे हैं कि ये क्वेश्चन इस तरीके से आया था, which one of the following is a union territory, या फिर कुछ ऐसे बता रहे हैं which one of the following is not a union territory. तो देखिए यहाँ पे यूनियन टेरिटरी यानी कि जो हमारे केंद्र शासित प्रदेश होते हैं, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था और चार अलग-अलग ऑप्शन दिए गए थे। तो देखिए उन ऑप्शंस को मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है, मैंने यहाँ पे जो जो हमारे यूनियन टेरिटरी होते हैं यानी कि केंद्र शासित प्रदेश होते हैं इनके नाम लिख दिए ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि ये ये केंद्र शासित प्रदेश हैं यानी कि यूनियन टेरिटरी हैं और इनको छोड़ के बाकी अगर आपके ऑप्शन में आ जाए तो वो यूनियन टेरिटरी नहीं होंगे। तो देखिए सबसे पहले है जे एंड के, अगला है लद्दाख, अगला यहाँ पे आप देख सकते हैं चंडीगढ़, अगला है हमारा दिल्ली जो कि इंडिया की भारत की कैपिटल भी है, अगला है दादर एंड नादर, इसके अलावा दमन एंड द्वीप भी है और इसके अलावा है लक्षद्वीप और इसके अलावा अगला है पौंडीचेरी और अगला यहाँ पे है अंडमान निकोबार आइलैंड। ये जो मैंने ये नाम लिखे हैं ये सारे के सारे हमारे क्या कहलाते हैं, ये हमारे केंद्र शासित प्रदेश कहलाते हैं यानी कि यूनियन टेरिटरी कहलाते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे हमें वेलक्रो के बारे में पूछा गया था और ये क्वेश्चन किस तरीके से पूछा गया था। वेलक्रो क्या होता है, जैसे आपने अपने बैग के स्ट्रिप में देखा होगा या फिर, फिर सैंडल के स्ट्रिप में देखा होगा, दो पार्ट होते हैं जो एक दूसरे में चिपकते हैं और किसी भी चीज़ को चिपकाने में मदद करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन किस तरीके से था, एक स्टेटमेंट इस तरीके से दे दी गई थी कि यहाँ पे बोल रखा है कि जो, जो बैग को चिपकाने में प्रयोग किया जाता है। अब देखिए बैग में जो स्ट्रिप्स होती हैं उनको चिपकाने में प्रयोग किया जाता है और जिसको अगर हम खोलते हैं तो कैसी आवाज़ आती है, इसको खोलने पे चर चर की आवाज़ आती है, वो स्ट्रिप में से चर चर की आवाज़ आती है। और यहाँ पे पूछा गया है कि इसका आविष्कार जो है इसको इन्वेंट किसके द्वारा किया गया था, इसका आविष्कार यहाँ पे जो है वो जॉर्ज मेस्ट्रिल द्वारा किया गया था। और अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो चर चर की आवाज़ आती है जो बैग को चिपकाने का काम करता है, इसके अलावा आपको यहाँ पे सैंडल के बारे में पूछ सकते हैं, सैंडल को चिपकाने का काम करते हैं। तो देखिए ये वस्तु क्या है, ये ऑब्जेक्ट क्या है, ये है आपका वेलक्रो जिसको डिस्कवर किया था जॉर्ज मेस्ट्रिल ने। तो ये आपको क्लियर होना चाहिए और क्वेश्चन की लैंग्वेज भी ऐसी पूछी गई थी। अब देखिए अगला जो था एक मैच द फॉलोइंग हम लोगों को पूछा गया था और इस मैच द फॉलोइंग में आपको अलग-अलग जगह के नाम दे दिए थे और यहाँ पे आपको बताना था कि इन जगहों में किस तरीके के घर बनाए जाते हैं। जैसे कि एक आपको दे दिया था असम, एक आपको दे दिया गया था मेघालय, एक आपको दे दिया गया था यहाँ पे राजस्थान, एक आपको दे दिया गया था लद्दाख। अब जैसे लद्दाख की अगर हम बात करें तो लद्दाख में दो फ्लोर के घर होते हैं, नीचे वाले फ्लोर में कोई भी खिड़की नहीं होती, ऊपर वाले फ्लोर में खिड़की होती है, नीचे वाले फ्लोर में वो क्या करते हैं अपने जानवर वगैरह रखते हैं। साथ ही साथ अगर हम राजस्थान की बात करें तो यहाँ पे जो हाउस होते हैं, जो घर होते हैं वो मड हाउस होते हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो वो मिट्टी के घर होते हैं और ऊपर से छप्पर टाइप के वो लगाते हैं।
तो इस तरीके से घरों की विशेषता हमारी एनसीईआरटी की बुक में बताई गई है और इस तरीके का एक मैच द फॉलोइंग दिया गया था। इसके अलावा हमें एक क्वेश्चन यहाँ पे किस तरीके से दिया गया था कि एक नक्शा है, एक मैप है जिसमें एक सेंटीमीटर जो है वो आपका 400 किलोमीटर दर्शाता है। मतलब यहाँ पे हम लोगों को बता रखा है कि एक सेंटीमीटर जो है वो कितने के बराबर है, 400 किलोमीटर के। तो आपको बताना है कि 3400 किलोमीटर जो होगा वो कितने सेंटीमीटर के बराबर होगा। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है इसमें ये जो वैल्यू है मुझे यहाँ पे जो आप लोगों के द्वारा बताई गई वैल्यू है तो देखिए थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, बट क्वेश्चन इसी तरीके से आया था। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो एक सेंटीमीटर जो है यहाँ पे कितना बता रखा है, ये आपको 400 किलोमीटर बता रखा है और आपको निकालना है 3400 किलोमीटर। तो आप क्या करेंगे, 3400 किलोमीटर को इस 400 से आप यहाँ पे भाग कर देंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आपका आंसर यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा 8.5 सेंटीमीटर। तो ये कितने के बराबर होगा, ये 8.5 सेंटीमीटर के बराबर होगा। तो इस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए थे। कुछ और क्वेश्चंस हैं जो कि हमें यहाँ पे पर्यावरण अध्ययन यानी कि ईवीएस में पूछे गए हैं। चलिए उन क्वेश्चंस को भी डिस्कस करें। अगर आप लोग पेपर दे के आए हैं तो इन क्वेश्चन से आप लोग फेमिलियर होंगे। अगर मेरे से कोई क्वेश्चन छूट जाए और कोई क्वेश्चन अगर मैंने कुछ और बता दिया, जैसे कि अगर मान लीजिए आपको लग रहा है कि ये क्वेश्चन नहीं है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोगों के कमेंट का रिस्पॉन्स करूँगी। अब चलिए अगले जो क्वेश्चन बच गए हैं उनको जरा डिस्कस करें। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं अगला क्वेश्चन हम लोगों से मधुमक्खी पालन यानी कि हनी बी को हम किस तरीके से हम उनका पालन पोषण करते हैं, इससे संबंधित पूछा गया था। ये अनीता एंड हनी बीज करके एक चैप्टर है आपकी ईवीएस की किताब में, उसके अंदर ये टॉपिक मिल जाएगा। तो यहाँ पे पूछा गया था कि मधुमक्खी पालन के लिए कौन सा जो महीना है, कौन सा जो मंथ है वो सबसे अच्छा माना जाता है। तो ये इस क्वेश्चन का जो आंसर था वो था अक्टूबर से दिसंबर। और साथ ही साथ ये जो मधुमक्खी होती है इनको कौन से फूल यहाँ पे लुभाते हैं, तो इन्हें लीची के फ्लावर जो है ये लुभाते हैं। इसके अलावा हमसे यहाँ पे स्लॉथ से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया था। स्लॉथ जो होता है एक ऐसा एनिमल है, एक ऐसा जानवर है जो कि भालू की तरह दिखाई पड़ता है पर ये भालू नहीं होता। और देखिए क्वेश्चन की लैंग्वेज कुछ इस तरीके से थी कि कौन सा एक ऐसा जानवर है जो कि पेड़ों से उल्टा लटक के सत्रह घंटे तक सो सकते हैं और लगभग लगभग वो अपनी चालीस वर्ष की जो उनकी जीवन होता है उसमें वे मुश्किल से यहाँ पे आठ पेड़ ही बदलते हैं। वे जिस पेड़ में रहते हैं उसी पेड़ के पत्तों को खाते हैं और इस तरीके से अपना जीवन व्यतीत करते हैं। और हफ्ते में वो एक बार यहाँ पे शौच के लिए यानी कि यूरिन पास करने के लिए वो पेड़ से नीचे उतरते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर था वो था स्लॉथ। अब देखिए इस टाइप के ये जो क्वेश्चन आए हुए हैं ये आप डायरेक्ट कर सकते हैं अगर आप लोगों ने ईवीएस की एनसीईआरटी वाली वीडियो जो है वो देखी हुई है। अब देखिए इसके अलावा हम लोगों से एक यूनिक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। अब इस क्वेश्चन के लिए मैं यहाँ पे श्योर नहीं हूँ क्योंकि यहाँ पे मुझे आप लोगों के द्वारा ये क्वेश्चन बताया गया है यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत के सापेक्ष अगर हम देखें तो कौन से देश के जो लोग हैं वे उल्टे दिखाई पड़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये जो आंसर है यहाँ पे होगा अर्जेंटीना। इसके अलावा अगला यहाँ पे जो टॉपिक हमसे पूछा गया था ये मधुबनी पेंटिंग का पूछा गया था। इसका एग्जैक्ट यहाँ पे मुझे क्वेश्चन नहीं पता, पर इसका जो क्वेश्चन पूछा गया था वो इस तरीके से था। ये जो मधुबनी पेंटिंग होती है ये बिहार के डिस्ट्रिक्ट में प्रयोग की जाती है। मतलब यहाँ पे एक पूरी स्टोरी टाइप की बनाई गई थी कि बिहार के एक डिस्ट्रिक्ट में एक पेंटिंग बनाई जाती है जो कि चावल के घोल में यहाँ पे रंगों को मिला के इस पेंटिंग को बनाया जाता है, जिसमें यहाँ पे कुछ पौधे, जानवर या फिर लोगों को यहाँ पे इसमें दर्शाया जाता है। ये पेंटिंग कौन सी है, तो उसका आंसर था मधुबनी पेंटिंग। तो इस तरीके का एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया। तो देखिए यहाँ तक हो गए आपके नाइन क्वेश्चन, ये हो गया दसवां क्वेश्चन। ग्यारहवां जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था वो एलिफेंट से संबंधित पूछा गया था। अब देखिए एलिफेंट से संबंधित यहाँ पे हमें स्टेटमेंट दे रखे थे, कथन दे रखे थे, और कथन कुछ इस तरीके से थे कि ये जो एलिफेंट होते हैं इनको क्या-क्या चीज़ें करना पसंद होता है। जैसे कि अगर हम इनके बारे में देखें तो नंदू हाथी करके आपका एक चैप्टर है, उसमें हमें एलिफेंट के बारे में बहुत सारी चीज़ें बता रखी हैं। जैसे कि जो नर हाथी होते हैं, जो मेल एलिफेंट होते हैं, वो तेरह से चौदह वर्ष के जब होते हैं तो अपने हर्ड को, अपने झुंड को छोड़ के चले जाते हैं। इसके अलावा हमें यहाँ पे ये भी बताया गया कि इन्हें मिट्टी से खेलना, अपने शरीर को ठंडा रखना बहुत पसंद होता है। तो इस तरीके से यहाँ पे स्टेटमेंट आप लोगों को एलिफेंट के बारे में पता होना चाहिए, इसके हिसाब से आप क्वेश्चन को टिक कर पाएंगे। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे देखें तो हमें टाइगर से संबंधित भी एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए आप लोगों को ये टॉपिक तैयार करने हैं, इन टॉपिक से संबंधित आपके स्टेटमेंट आ जाए, आपके डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाए, आप इजीली ये कर पाएंगे। तो बारह क्वेश्चन ये हो गए। अब देखिए थर्टीन्थ क्वेश्चन जो यहाँ पे पूछा गया था वो हमें यहाँ पे पूछा गया था कि कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे एल्यूमिनियम का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, और ऑप्शन में वहाँ पे शायद उड़ीसा था जो कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो देखिए एक दो question out of the box जाके यहाँ पे पूछे गए हैं। अब देखिए अगला जो ये थर्टीन्थ क्वेश्चन है और ये आपका हो गया फोर्टीन्थ क्वेश्चन, जिसमें हमें थीम ऑफ ईवीएस से संबंधित दो अलग-अलग क्वेश्चन दो अलग-अलग सेट में पूछे गए हैं। तो देखिए यहाँ पे पूछा गया था कि ईवीएस दो सॉरी एनसीएफ दो हज़ार पाँच के अनुसार इनमें से कौन सा ईवीएस की एक थीम है। तो एक तो ये क्वेश्चन पूछा गया, ये क्वेश्चन सुनने में आ रहा है। इसके अलावा हमें एक क्वेश्चन और मिल रहा है कि हमें जो ईवीएस की थीम है यहाँ पे उसे सीक्वेंस में यहाँ पे लगाना था, कौन सी थीम सबसे पहले है, कौन सी थीम सबसे बाद में है, मतलब उसके बाद कौन सी है। तो इस तरीके से थीम ऑफ ईवीएस आपको पता होना चाहिए। जो आप लोगों के साथ मैंने मैराथन क्लास शेयर की है उसमें आप देखिएगा, आपको मैंने थीम हो गया, आपको ट्रेन हो गया, दिशा हो गया, डायरेक्शन, सब तरीके के क्वेश्चन और साथ ही साथ ईवीएस की जो एनसीईआरटी है वो भी कवर कराई है। और एक आखिरी क्वेश्चन हम लोगों को यहाँ पे जो पंद्रहवां क्वेश्चन था जो कंटेंट में पूछा जाता है, ये हमसे मलेरिया से संबंधित पूछा गया है। मलेरिया से संबंधित आपको क्या-क्या चीज़ें पता होनी चाहिए, इसमें खून जांच किया जाता है, साथ ही साथ मलेरिया की जो दवाई है वो चिनकोना नाम के पेड़ के एक छाल से बनाया जाता है, तो इससे संबंधित आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। तो देखिए ऑनलाइन परीक्षा है, एग्जैक्ट क्वेश्चन का पता चलना तो थोड़ा सा मुश्किल है। इसके अलावा हम लोगों से यहाँ पे अगर मैं किसी क्वेश्चन को मिस कर रही हूँ तो यहाँ पे हम लोगों को एक डायरेक्शन से संबंधित क्वेश्चन भी पूछा गया है। अब देखिए डायरेक्शन से संबंधित जो क्वेश्चन है मुझे वो एग्जैक्ट नहीं मिला, इस वजह से मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे शेयर नहीं किया है। इसके अलावा अगर आप लोगों की अभी भी तैयारी में आप लोगों को लग रहा है कि थोड़ी बहुत दिक्कत है तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइएगा और चैनल की सिर्फ दो प्लेलिस्ट आपको देखनी है, पहली और दूसरी। पहली प्लेलिस्ट जो है वो मैराथन की है और दूसरी प्लेलिस्ट जो है पैडागॉजी की है। ये दो अगर आप प्लेलिस्ट देखते हैं तो आपकी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे तैयार हो जाएंगी। और कुछ कुछ कॉमन वीडियो तो मैंने आपकी मैराथन वाली प्लेलिस्ट में भी डाली है और पैडागॉजी वाली प्लेलिस्ट में भी डाली है, तो आप इन वीडियोस को देखिए। आई होप ये जो आज का ये सेशन था आप लोगों को इफेक्टिव लगा होगा और आप लोगों को ये क्लियर हुआ होगा कि आपकी ईवीएस के सेक्शन में हमसे 16 दिसंबर 2021 को जो पहला शिफ्ट हुआ था इसमें किस तरीके के प्रश्न पूछे गए। आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। आप मेरे साथ चाहें तो टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.